नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका के YouTube channel tuition and tricks पर। दोस्तों, आर्टिकल 19 पिछले लेक्चर में हो गया था और फिर से अगर आप रिकैप चाहें आर्टिकल 19 का पूरा देखना चाहें तो पूरा फिर से देख लीजिएगा, और वरना जो है मैं शॉर्ट में फिर से आपको बता दूं, आर्टिकल 19 के दोस्तों छह पार्ट थे, ठीक है। आर्टिकल 19 1 टू आर्टिकल 19 6 तक, ठीक, ऐसे यहाँ पे आर्टिकल 1 के दोस्तों सात पार्ट थे, तीन दो पांच छह और एक सात। यहाँ पे आप कह सकते हो A B C D E F G, जिसमें एफ जो है संपत्ति का अधिकार था जो कि फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से हटा दिया गया था, तो बचे कितने? छह। मतलब कि ये पूरा का पूरा नाइनटीन वन ही है, नाइनटीन वन के पार्ट है। नाइनटीन का सब पार्ट छह है, फिर वन का सात था, एक हट गया। उसके बाद दोस्तों इनमें जो हमें राइट्स मिले हैं उन पे हमें रिस्ट्रिक्शंस लगाता है, इस पे लगाता है टू, इस पे लगाता है थ्री, इस पे लगाता है नाइनटीन फोर, इस पे लगाता है फाइव, इस पे भी लगाता है फाइव, इस पे लगाता है सिक्स। कितने कितने रिस्ट्रिक्शन है? इसमें है एट, इसमें है टू, इसमें है थ्री, इसमें है टू, इसमें है थ्री। आठ सौ तेईस, आठ सौ तेईस याद आया? उसको आप देख लीजिएगा। सबसे पहले वाले में क्या था कि हमें एक्सप्रेशन का था राइट, ठीक, freedom of speech and expression. दूसरा क्या था, हम बोल, बोल सकते हैं, फिर सम्मेलन कर सकते हैं, लेकिन सम्मेलन कैसा? विदाउट आर्म्स, हमें आर्म्स रखने की आजादी नहीं है, हमें आर्म्स रखने की आजादी नहीं है, और शांति रहनी चाहिए, अशांति नहीं रहनी चाहिए। तीस, और दूसरा हो गया था। तीसरा दोस्तों क्या था? तीसरा था आप सम्मेलन कर लिए तो आप संघ भी बना सकते हो, आप कोऑपरेटिव्स भी बना सकते हो, सहकारी समिति बोलते हैं इंग्लिश में, ओ सॉरी हिंदी में, और जो है संघ हो गया, सम, सहकारी समिति हो गई। एक और था जो है मतलब एक हो गया यूनियन एसोसिएशन बना सकते हो, संगम, ठीक। उसके बाद दोस्तों, उसके बाद आप ये बना लिए, फिर इसके बाद जो है संघ बन गया, संगम बन गया, इसके बाद संघ बन गया, उसके बाद आप संचरण करेंगे, घूमेंगे, ठीक, संचरण करेंगे। संचरण मतलब आप घूमना जो है, जैसे मैंने कहा था ना कांग्रेस बन गया, फिर कांग्रेस घूम रही थी। संचरण करने के बाद कहीं आपको जगह अच्छी दिख गई तो बसेंगे, ठीक है, और बसने के बाद आप कुछ काम वाम तो करेंगे, व्यवसाय करेंगे। तो ये सारी चीजें आपकी थी। यहाँ पर तीन रिस्ट्रिक्शंस थे, यहाँ पर दो थे, यहाँ पर दो थे, यहाँ पर तीन थे और यहाँ पर आठ थे।
सॉरी यहाँ पर दो थे और यहाँ पे आठ थे। तो देखो आठ, तेईस और फिर ये तेईस। तो इस तरीके से आपने याद किया हुआ था, ठीक है। अब चलते हैं, जैसे मूवी वगैरह में नहीं होता, सॉरी मूवी कह रहा हूँ, धारावाहिक में कि रिकैप खत्म होता है और अब तो शुरू है और अब और अब बारी है आर्टिकल ट्वेंटी की। आर्टिकल ट्वेंटी कहता है अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण। इसका अच्छा इसका औचित्य क्या है इसे समझ लेते हैं हम लोग। Protection in respect of conviction for the offences, इसका क्या औचित्य है? इसका औचित्य यह है कि जो हमारा राज्य है, ठीक, राज्य मतलब यहाँ पे देश से भी है और उससे भी है, कि किसी व्यक्ति को, राज्य किसी व्यक्ति को, तो ध्यान देना व्यक्ति के लिए है, नागरिक के लिए नहीं है, तो राज्य किसी व्यक्ति को मनमाने तरीके से दंड ना दे, मन माने तरीके से कि जो मन आया वही दंड दे दिया। और अगर ऐसा कर रही है राज्य, अगर ऐसा कर पाती है तो भाई साहब ये डेमोक्रेसी नहीं है, ये राजतंत्र है, ये तानाशाही है। आई बात समझ में? दोस्तों आर्टिकल 20 के तीन खंड हैं, आर्टिकल 20 एक, दो और तीन। 20 एक कहता है भूतलक्षी दांडिक विधियों से सुरक्षा। आपको याद होगा कि हमने अभी कुछ दिन पहले बोला था कि जो जैसे भूतलाक्षिक दंडिक विधियाँ, जैसे मान लो आज आप, आपने आज आ, कितनी तारीख है, मान लो आज है थर्टीन है, थर्टीन जनवरी है, ठीक, मान लो ये है, और आज के दिन में एक एक्ट बना था कि जो है पब्लिक प्लेस पे आ, खांसी करने पे, पब्लिक प्लेस पे खांसी करने पे आपको जो है मृत्युदंड मिलेगी। हंस लो थोड़ा, इस वजह से ऐसे एग्जांपल दिया है मैंने। पर आज ये एक्ट पारित हुआ था, ठीक है, तेरह जनवरी को ये एक्ट पारित हो गया, चलो बन गया। लेकिन आप जो है बारह तारीख को, बारह जनवरी को पब्लिक प्लेस पे, यहाँ पाँच बार खांसी की छूट थी, आपने पब्लिक प्लेस पे पचास बार खांसा था। कितनी बार खांसा था? पचास बार खांसा था। तो अब आपको मृत्युदंड मिलेगी कि नहीं मिलेगी? नहीं मिलेगी, क्योंकि भैया आपने बारह को किया था, बारह जनवरी को, पर एक्ट कब आया है? तेरह जनवरी को आया है। तो इसको कहते हैं कि जब एक्ट आए उसके बाद से इसका प्रभाव हो, आने के बाद से प्रभाव हो, तो ऐसे को जो है भूतलाक्षिक दांडिक विधियाँ कहते हैं। पर अगर ऐसा ना हो तो ये हमारा ये है। तो ऐसे में जो है अगर आप उसके पहले कोई अपराध किए हैं एक्ट आने से तो बच जाएँगे। पर यहाँ पर यही चीज है कि जो दंड दंड है, क्रिमिनल ऑफेंस है, यहाँ पर ये विधियाँ काम नहीं करती। आप इसके खिलाफ कोई विधि बनाएँगे तो आगे से ही कर सकते हैं, पहले से नहीं कर सकते हैं। आर्टिकल बीस दो में देखिए, आर्टिकल बीस दो में अगर कोई व्यक्ति है एक ही अपराध किया है, मतलब कि कोई व्यक्ति है उसका एक ही अपराध है, तो उसको एक ही अपराध के लिए एक से अधिक बार अभियोजित और दंडित नहीं किया जाएगा। समझ रहे हैं ना आप? जैसे मान ले आपने चोरी किया है, क्या किया, चोरी किया सपोज, और आपको पाँच बार इसी एक अपराध के लिए पाँच बार जो है ना, तो मैं पांच पांच क्यों ले रहा हूं आज सब कुछ, तो पाँच बार या दो बार लिख लो, आपने चोरी किया है तो दो बार आपको सजा नहीं मिलेगी। बहुत सरल शब्दों में ये समझ लीजिए। तो लेकिन यहाँ पे लिखा क्या है, अभियोजित और दंडित, मतलब दो बार अभियोजित दंडित नहीं किया जाएगा, आपको पाँच बार अभियोजित किया जा सकता है, अभियोजना चलाई जा सकती है। तो ये ध्यान देना है, किसी एक व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक से अधिक बार ना तो अभियोजित किया जाएगा और ना ही दंडित किया जाएगा। इस ये भी मेंस में इसका भी है। और बीस तीन क्या है, बीस तीन में हमें ये लिखा है ट्वेंटी थ्री में, खुद के खिलाफ गवाही देने से सुरक्षा, मतलब कि जैसे अगर आपको पुलिस जो है ले जाती है कस्टडी में और खूब पीटती है, गवाही लिखाती है, और आप कहते हैं हाँ जो है हाँ हाँ मैंने मारा था उसे, जो है मैं मैंने चोरी की थी, तो भैया हो आप ना इतना लात खाने के बाद क्यों बोले हो? हाँ, आप जैसे पुलिस ले गई हँसते हुए बोलते, हँसते हुए नहीं हंसना नहीं, वो मार देते हैं तब भी <laughs> हंसना नहीं, नॉर्मली होता हाँ सर हमने चोरी किया है, कहाँ साइन करनी है बताइए। वो कहेंगे यहाँ अंगूठा लगा दो, अंगूठा लगा दो, यहाँ साइन कर दो, साइन कर दो। वो कैमरा खोलेंगे, बोलेंगे अब बोलो, तो कैमरा के सामने भी बोल देना सर कैमरा ऑन ऑन, तो फटाफट बोलना हाँ सर मैंने वहां चोरी की है, ये किया, और सर बोलिए क्या बोलना है, सर मैंने ताजमहल अपने नाम कर लिया है सर, लाल किला भी अब मैं लिखवाने वाला हूँ सर, जो बोलना है बोल दो, क्योंकि खुद के खिलाफ गवाही देने से आपको सुरक्षा दी गई है, अब माना ही नहीं जाएगा। इवन आप जो है, जो आपका लाई डिटेक्टर होता है, ये सारी चीजें भी आपको खुद की गवाही बोली जाती है, तो इससे भी आपको सुरक्षा है। आर्टिकल 23 हमारे फंडामेंटल राइट है। अब जो है आर्टिकल 21 में चलते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो 20 आपने पढ़ लिया ना, ये थोड़ा बहुत लेंदी है, पर आप अभी क्या है, आप इतना ही समझ लो, इसके आगे बाद में पढ़ेंगे जो है, ठीक है, या थोड़ा सा सुन ही लो इसके बारे में। ठीक, एक मामला हुआ था दोस्तों 2010 में, एक मामला हुआ था 2010 में, और उस मामले का दोस्तों नाम था सेल्वी, सेल्वी बनाम शायद कर्नाटक राज्य था, इसको कंफर्म कर लीजिएगा, सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य, कर्नाटक, सेल्वी बनाम कर्नाटक, ये नीचे लिखा मैंने। 2010 में कोर्ट में एक मामला गया, सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य का ये मामला था, और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो आपका नार्को टेस्ट होता है, जो आपका पॉलीग्राफी होता है, जो ब्रेन फिंगर प्रिंटिंग होता है, या लाई डिटेक्शन आपने मूवी वगैरह में देखा होगा, ये जो तरीके हैं ना वैज्ञानिक, यह भी।
आर्टिकल 23 का उल्लंघन करते हैं। आई बात समझ में? आर्टिकल 23 का वायलेशन है ये सारी चीजें कराना, तो आप समझिए सुप्रीम कोर्ट भी है, तो ये आप मेंस में कोट कर सकते हैं ये सारी चीजें। मान लीजिए आप ये नहीं याद है सेल्वी और बनाम कर्नाटक राष्ट्र, तो आप कहेंगे एक मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो आधुनिक वैज्ञानिक तरीके हैं यह भी आर्टिकल 23 मतलब खुद के खिलाफ गवाही देने का जो है उल्लंघन करते हैं। अच्छा, ये 21, 22, 23 क्रम से याद करने के लिए हमने एक ट्रिक बनाया था कि क्रम से याद रहे, तो हमने लिखा था भोंदू, भोंदू गया, भोंदू गया। भा से हो जाएगा दोस्तों, भा से देखिए 21, भा से 22, दा से और 23 गा से। 21 में क्या था? भूत लाक्षिक दांडी विधियों से सुरक्षा, भा। दा से दोहरा, मतलब आपको दो बार दंड नहीं दिया जाएगा, किसी एक व्यक्ति को दो बार दंड नहीं दिया जाएगा, दोहरे दंड से सुरक्षा कह सकते हो, दोहरे दंड से। देखिए मैंने दो लिखा था ना, पांच बार से दो कर दिया था। उसके बाद देखिए गा से गवाही, गा से गवाही, तो इसको आप ऐड कर सकते हो, तो इसको कभी भूलेगा ही नहीं आपको, भोंदू गया, ठीक है। उसके बाद जो है आर्टिकल 21 पे आते हैं हम लोग। आर्टिकल 21 कहता है right to life and personal liberty. तो दोस्तों अगर मुझसे कोई कहे कि इसकी भी लंबाई चौड़ाई ठीक ही ठाक है, मतलब कि आर्टिकल 16 है, आर्टिकल 19 है, 21 भी है, ठीक है, आर्टिकल 14 था। आर्टिकल 21 देखिए, आर्टिकल 21 कहता है कि आपको स्वतंत्रता है प्राण और दैहिक की, लेकिन इसकी शब्दावली पढ़िए जरा सा, तो देखिए क्या लिखा है। किसी व्यक्ति को, मतलब कि यह नागरिकों को के साथ साथ व्यक्तियों को है। चलिए एक बार मैं आपको रिवाइज कर दूं कौन कौन से आर्टिकल नागरिकों को है। सिर्फ 15 और 15 से पहुंचिए 30 पे, 30 के पहले था 29 और इसके बाद था 16, ठीक, और बीच में क्या है 19। इतने सिर्फ नागरिकों के हैं, बाकी नागरिकों और व्यक्तियों दोनों को हैं, ठीक है। कई बार बात हुई है, ये सिर्फ ओनली सिटीजन्स, ओनली सिटीजन्स। जैसे आप किसी के घर में जाते हैं तो सब कमरे में नहीं कूद कूद पहुंच जाते ना कि चलिए चलिए अच्छा अच्छा जी ये आपका गेस्ट रूम था, चलिए बेडरूम में देख लेते हैं, चलिए किचन में भी देख लेते हैं, अच्छा भैया किचन हो गया, चलिए बाथरूम देख लेते हैं। तो लेकिन उस घर का सिटीजन, उस सॉरी उस घर का व्यक्ति सब में घूम सकता है पूरे हर कमरे में, पर बाहर ही नहीं। ऐसे ही इतने आर्टिकल सिर्फ हमारे भारत घर में लोगों को मिला है, पर भारत घर मतलब हमने भारत को ऐसे होम माना है, ठीक है। और बाहर के लोगों को क्या मिला हुआ है, वो बाकी चीजें जहां पे व्यक्ति लिखा हो, तो ये 21 व्यक्तियों के लिए भी है। किसी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। इसको और सरल करके पढ़ते हैं, चलिए। इसमें लिखा गया है कि किसी भी व्यक्ति को अगर विधि द्वारा प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से वंचित किया जा सकता है। आई बात समझ में? विधि द्वारा मतलब कोई कानून बना के उसको जो है निपटाया जा सकता है, बाकी नहीं। तो कोई बात नहीं, किसी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा प्राण व दैहिक स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। नहीं किया जाएगा किसके अलावा? ये तो समझ जाएंगे ना, के अलावा लिखा हुआ है, एब्सोल्यूट नहीं है। आपको यहाँ पे दिया गया है कि आप विधि बना के दिया जा सकता है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता क्या है, इसमें बहुत सारे जुड़ते चले गए हैं, ये बहुत बड़ा आर्टिकल हो गया है, बहुत बड़ा आर्टिकल हो गया है ये। अब जैसे अगर प्रश्न आ जाए, सॉरी हिल गया, अगर आपको प्रश्न आ जाए कि शिक्षा पाने का अधिकार किस आर्टिकल से संबंधित है, तो आर्टिकल 21 से। एकांत का अधिकार, ये एकांत दरअसल वो हिंदी में और इंग्लिश में बड़ा अजीब है, तो ये प्राइवेसी का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी, अभी आजकल बड़ा मुद्दा भी बन गया ना, व्हाट्सएप वाले कह रहे हैं कि अभी हमारे टर्म एंड कंडीशन बदलने वाले हैं और दूसरा ऐप भी आ गया है। तो एकांत का अधिकार यह भी आर्टिकल 21 से मिलता है। लाइवलीहुड का अधिकार, राइट टू लाइवलीहुड, आजीविका अधिकार भी। पर्यावरण प्रदूषण का अधिकार नहीं, पर्यावरण प्रदूषण से संरक्षण का अधिकार, तो यह भी फंडामेंटल राइट है आपका। अगर आप इसके खिलाफ भी केस कर सकते हैं कि भैया हमें जो है शुद्ध हवा नहीं मिल रही है। सोने का, नींद का अधिकार भी। तो मेरा कहने का मतलब ईटीसी, अगर कुछ भी ऐसा जुड़ेगा तो बहुत ज्यादा चांस है कि आर्टिकल 21 से संबंधित हो, लेकिन फिर भी आप बहुत अच्छे से ठोक पीट लीजिएगा उसको कि भैया सही है गलत है कि नहीं। तो यहाँ पे आजीविका का अधिकार भी ये हो गया, ठीक। या मैं ईटीसी क्या कुछ चीजें और बता दूं, जैसे आपको सुरक्षित यात्रा का अधिकार, सुरक्षित, एक सेकंड, जैसे राज्य सड़क वगैरह बनाती है ना, तो यात्रा, आपको सुरक्षित यात्रा का अधिकार भी फंडामेंटल राइट है। इवन इलेक्ट्रिसिटी पाने का अधिकार, बिजली पाने का अधिकार भी आपका फंडामेंटल राइट है। उसके बाद आप कह सकते हैं विदेश यात्रा करने का अधिकार जो है आपका फंडामेंटल राइट है, ठीक है। स्वास्थ्य जो है आपको एक स्वास्थ्य सेवा मिलना भी फंडामेंटल राइट है, जो 108 गाड़ियां चलती हैं, 108 नंबर पे डायल करें और ये सब उसी का एक वो है, ठीक है। मतलब कि आप ये समझिए कि ये प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का मतलब है कि हमें ऐसा जीवन मिले जो गरिमापूर्ण जीवन हो, ठीक है। और गरिमापूर्ण जीवन के लिए जो चीजें जरूरत होंगी उसको ऐड किया जाएगा। तो आप कह सकते हैं कि इस आर्टिकल में इतना ही नहीं है, ईटीसी लगा हुआ है, मतलब सुप्रीम कोर्ट इसमें और भी चीजें बढ़ा सकता है, ठीक है। अब हम लोग आते हैं, अच्छा एक चीज और मुझे आपको बतानी थी, तो यहाँ पे देखिए मैंने ये लिखा हुआ है कि आपात और फंडामेंटल राइट का क्या संबंध है, इसमें क्या चीजें होती हैं कि जब आपात आता है या आपात लगाया जाता है तो फंडामेंटल राइट कौन सी बंद होती हैं, मतलब लोप किसका होता है तब तक, या कौन सी चलती रहेंगी, ये सारी चीजें हमें पढ़नी थी। तो इसको मैं आपको बताऊंगा इसे, ठीक है, इस वजह से मैंने लिखा है। अगर नहीं बता पाता तो इसको मैं अगले नोट्स में ऐसे करके लिख लूंगा, क्योंकि शायद ये लेक्चर ऑलरेडी थोड़ा बड़ा हो चुका है, ठीक है।
अब चूंकि दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने इसको लिखा हुआ है, इस वजह से यह बता देना जरूरी है। देखिए आप आपात जो है तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ इन सबसे लगता है, लेकिन 359 में जो है हमारे राष्ट्रपति को ऐसा एक पावर दिया गया है कि वह अगर जो है चाहे तो एक आदेश निकालकर फंडामेंटल राइट्स को वो कर सकते हैं, मतलब निलंबित कर सकते हैं। लेकिन हमारे जो ये जनता दल की सरकार थी फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से ये लगा दी है कि आर्टिकल 20 और 21 किसी भी हाल में, 20 और 21 किसी भी हाल में निलंबित नहीं होंगे। ठीक है, आई बात समझ, मतलब कोई भी फंडामेंटल राइट बंद हो सकता है, लेकिन 20 और 21 कभी नहीं, किसी भी आपात मुपात किसी में नहीं। तो ये बात ध्यान दिया जाएगा। और प्रश्न आएगा कि कौन से फंडामेंटल राइट कभी भी निलंबित नहीं होते, तो 20 और 21 किसी भी तरीके से नहीं निलंबित होंगे। कोई भी तरीका, कोई भी घुमा फिरा के प्रश्न पूछेगा नहीं, नो मीन्स नो। ठीक है, अब बारी है आर्टिकल 22 की, और ये है आर्टिकल 22 आपके सामने। आर्टिकल 22 है आपके सामने। इसमें लिखा हुआ है दोस्तों कि कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण, मतलब कि protection against arrest and detention in certain cases. तो आर्टिकल 22 कहता है कि आपको गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण मिला हुआ है। संरक्षण दो चीजों से, किनसे किनसे, गिरफ्तारी से और निरोध मतलब डिटेंशन से, कि आपसे पूछताछ हो रही हो। तो आर्टिकल 22 में दो पार्ट हैं दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि इनके दो फाड़ हुए हुए हैं। आर्टिकल 22 एक से तीन तक, आर्टिकल 22 चार से सात तक। तो आर्टिकल 22 एक से तीन तक आपको जो है दंडात्मक कार्यवाही की बात की गई है, दंडात्मक गिरफ्तारी की बात की गई है एक से तीन तक 22 के ही, और चार से सात तक निवारक गिरफ्तारी की बात की गई है। ठीक है, दंडात्मक गिरफ्तारी और निवारक गिरफ्तारी क्या है इसको समझाते हैं हम आपको। Punitive detention इंग्लिश में बोलते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं preventive detention. नाम से समझ में आएगा, प्रिवेंटिव बचाने के लिए और प्यूनिटिव मतलब दंड देने के लिए। तो यहाँ की जो गिरफ्तारी है इसमें इंसान को सजा मिल चुकी है, अब उसे दंड मिल चुका है, अब वो गिरफ्तार है, या सजा के लिए जो है आपको भेजा गया है, जो है कोर्ट में मामला चल रहा है, जैसा भी है। पर निवारक गिरफ्तारी है कि अभी बंदे ने जो है गलत काम किया ही नहीं है, पर इंतजार क्यों, शक था कि ये गलत काम कर सकता है तो इसको गिरफ्तार कर लिया गया। चुनाव उनाव के समय ऐसा चीज ऐसा होता रहता है। निवारक गिरफ्तारी अपराध पूर्व है, इसी वजह से मैंने ये एक जो है क्या बोलते हैं इमोजी <laughs> बनाने का प्रयास किया है। अपराध पूर्व ही गिरफ्तारी कर ली जाती है। और यहीं पे जो टाडा वगैरह आप सुनते थे, टाडा, पोटा ना, पोटा, रासुका, ये सारी चीजें यही हैं।
ठीक है, इसी में नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, इसमें रास्का नहीं पता, बाकी पोटा टाडा, ऊपा, ये सारी चीजें इसमें है, देखते हैं उसको भी देखेंगे। कॉफी पोसा इसमें है। तो आप देखिए आर्टिकल one two twenty one to twenty three मैं आपको समझाता हूं। इसमें जो है गिरफ्तार व्यक्ति के अधिकार है। अब ये भी देखिए आप, रटने को तो आर्टिकल है, लेकिन जो हमारे वर्ग हैं उस पर आ गया कि जेल और इनके व्यवस्था पे तो आप लिख सकते हैं गिरफ्तार व्यक्तियों के भी हमारे संविधान में अधिकार वर्णित हैं। बाईस एक कहता है कि जो गिरफ्तार व्यक्ति है उसको कारण बताया जाए कि वह क्यों गिरफ्तार है, कारण अवगत कराया जाए या कारण जानने का अधिकार है। उसके बाद इसी में लिखा गया है कि तुरंत वह अपने रुचि के वकील से सुनवाई करने का अधिकार है, कारण जानेगा, वकील से सुनवाई करवाएगा। उसके बाद आर्टिकल बाईस दो क्या कहता है कि 24 घंटों में वह मजिस्ट्रेट के सामने पेशी का अधिकार है। दूसरा अधिकार क्या है, मजिस्ट्रेट के सामने पेशी हो जाए उसकी विद इन 24 आवर्स। लेकिन इसमें एक चीज और लिखा हुआ है जो कि लूप होल है, जो कि क्या है, लूप है, यहां पर एक कमी है, लूप होल है, कमी है। वो कमी कैसी है समझिए आप। वो कमी ऐसी है कि यात्रा का समय और छुट्टी का समय छोड़ के, अब अगर मान लो पुलिस वाले आपकी कुटाई करना चाहते हैं, ठीक, तो वो क्या कहेंगे कि भैया ये मान लो आपका कोर्ट है, जिला है, वो दिखाएंगे कि हम इनको केरल से पकड़ के ला रहे हैं, या केरल के आदमी को बताएंगे हम जम्मू से पकड़ के ला रहे हैं। तो यहां से पकड़ के लाने में तीन दिन का समय लगेगा, लेकिन चले जाएंगे तुमको कूटने के लिए साथ में, करना क्या है, वहां से लाएंगे, तीन दिन कूटेंगे। या फिर दूसरा देखिए, सफर की दूरी बढ़ा देंगे, या फिर ये क्या करेंगे, आपको शनिवार को ले ले जाएंगे, शनिवार की शाम को ले जाएंगे। और यहां लिखा हुआ है छुट्टी का समय छोड़ के अदालत की छुट्टी संडे को बंद है, तो संडे को आपकी कुटाई होगी और मंडे की सुबह आपको अदालत पहुंचा दिया जाएगा। तो यह एक लूप होल है, तो इस पे हमें वर्क करने की आवश्यकता है। उसके बाद आर्टिकल 22 3 में क्या है कि उपरोक्त अधिकार दो प्रकार के व्यक्तियों के लिए नहीं है, कि ये जो दो अधिकार हमें मिले हुए हैं ना, पेशी और ये सारी चीजें, ये दो व्यक्तियों के लिए नहीं है। पहला, यदि यह व्यक्ति शत्रु देश का नागरिक हो। शत्रु देश का अर्थ यह है कि इनकी एक लिस्ट होती है, तो वर्तमान समय में हमारा शत्रु देश कौन है, तो उनके लिस्ट में अगर वह शामिल है तो उसे यह अधिकार नहीं मिलेगा। दूसरा, अगर उसकी गिरफ्तारी निवारक निरोध अधिनियम के तहत गिरफ्तारी हुई है, निवारक निरोध, ये नी का मतलब है निरोध, तो निवारक निरोध मतलब कि जैसे दंड से पूर्व कर लिया गया तो भी यह अधिकार नहीं मिलेगा। अरे भाई, उसने अभी गलती किया ही नहीं है तो उसे कारण जानने का अधिकार कैसे होगा?
ठीक, बस बताया जाएगा भैया निवारक के लिए किया गया कि आप ये गलती कर सकते थे। <laughs> क्या किया जाए ये समझिए आप, ऐसे भी हैं। फिर मजिस्ट्रेट के सामने पेशी होने का कोई औचित्य ही नहीं है, तो इस वजह से इनको भी यह अधिकार नहीं है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं थी। आगे चलते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चलने के लिए कुछ बचा नहीं है। तो आप एक चीज हम लोग देख सकते हैं कि अभी तक हम लोगों ने कर क्या क्या लिया है, ये इसमें कुछ जगह नहीं बचा है। ठीक है, तो अब हम लोग एक बार देख लेते हैं कि हमने किया क्या क्या है मूल अधिकार में। देखिए हम जो है ना पूरा जो आर्टिकल है, जो पूरा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, उसे क्रम से कर रहे हैं। और इसी क्रम में सबसे पहले हमने आपको अनुसूचियां याद करवा दिया था कि पूरी अनुसूची, पूरा अनुसूची मैंने बनाया वीडियो। हालांकि वो वीडियो का जो लेंथ है बड़ा छोटा है, ठीक है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, जल्द ही पांच पांच मिनट के हैं, दो मिनट के हैं, उसको आप देख लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों मैंने आपको प्रस्तावना भी पढ़ाया है बहुत अच्छे से, प्रस्तावना। फिर उसके बाद दोस्तों हमने जो है फिर आपको आर्टिकल से शुरू किया है पूरा क्रम से, और अभी भी कुछ फोल्डर पॉइंट्स जो बचे रहते हैं उनको भी किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों जो है ये होने के बाद फिर हम लोग मेंस की तरफ रुख करेंगे और वहां पे जो है पॉलिटिक्स से और क्या चीजें बनेंगी वो करेंगे। तो अभी इस आर्टिकल में इसी मतलब इस वीडियो में इतना ही है दोस्तों। और प्लीज इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।